हेलो फ्रेंड्स, एक बार पुनः आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल स्टडी 26 पे। और आज हम लोग देखेंगे कि रजनी पाम दत्त, जो कि आप इनके बारे में जानते होंगे, रजनी पाम दत्त जिनको r. p. dutta के नाम से जाना जाता है। आप देखिएगा r. p. dutta या रजनी पाम दत्त के नाम से ये जाने जाते हैं, तो उन्हीं को आज देखना है कि r. p. dutta कौन थे या रजनी पाम दत्त कौन थे। तो चलिए आज उसको इस वीडियो के माध्यम से हम लोग देखने का प्रयास करते हैं। रजनी पाम दत्त को हम लोग इसलिए भी पढ़ेंगे क्योंकि इतिहास में आप देखिएगा हिस्टोग्राफी में मुख्यतः जब आप पढ़ते होंगे मार्क्सवादी इतिहासकार, तो उनमें इनका बड़ा ही अग्रणीय नाम है और इनका जो इतिहास लेखन से संबंधित विचार है उसको देखना जरूरी हो जाता है। तो चलिए उसी को ध्यान में रखते हुए इनको देखने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले इनकी प्रारंभिक जीवनी को हम लोग देखेंगे कि आखिर प्रारंभिक स्थिति इनकी कैसी थी, कहाँ जन्म हुआ, कब हुआ, इनकी आरंभिक शिक्षा दीक्षा कैसी हुई, फिर इनके भारत संबंधित जो विचार थे उनको देख लेंगे और फिर इनकी आलोचनाएं और इसी के कड़ी में इनके जो कार्य थे उनको देखना है। तो सबसे पहली बात तो ये जानिए कि ये मार्क्सवादी इतिहासकार हैं, यानी मार्क्स के विचारों से प्रभावित, कार्ल मार्क्स के विचारों से प्रभावित और कम्युनिस्ट विचारधारा से जुड़े हुए ये इतिहासकार थे। और इनके द्वारा जो इतिहास लेखन का कार्य किया गया वो भारत में रहकर नहीं, ये भले ही भारतीय मूल के थे, इनके पिता जो थे भारत के ही थे और वो जाके आप देखिएगा ब्रिटेन में, मतलब इंग्लैंड में जाके वो मेडिकल की पढ़ाई करने के लिए गए और वहीं पे जाके ये बस गए और वहीं पे रहने लगे। और जब ये रजनी पाम दत्त बड़े हुए, उनकी शिक्षा दीक्षा प्रारंभ हुई और ख़त्म हुई, तब देखिएगा कैबिनेट मिशन जो भारत आता है 1946 में, उसी के उद्देश्यों को जानने के लिए या उसी पे इनका शोध कार्य था करने के लिए ये भारत आए। भारतीय मूल के होने के बावजूद ये देखिएगा अपने उम्र के, यानी कि ये अपने जन्म के कई एक साल बाद भारत आते हैं और भारत आने के पश्चात इन्होंने यहाँ पे देखा, यहाँ पे रहे और यहाँ की स्थितियों से ये थोड़ी बहुत इनकी जानकारी बढ़ी और यहाँ की स्थितियों से इनको कुछ ना कुछ जानकारियाँ मिली। और उसके पश्चात जब ये यहाँ से इंग्लैंड वापस चले जाते हैं तो वहाँ जाके इन्होंने इतिहास लेखन के कार्य को प्रारंभ किया और भारतीय इतिहास को लिखने का कार्य किया, मुख्यतः आधुनिक भारत के इतिहास को लिखने का प्रयास किया और कार्य किया। और इसी कड़ी में आप देखेंगे इनका एक पुस्तक होता है india today, तो india today को भी लिखा जिसको आज का भारत बोला जाता है, इस पुस्तक को भी लिखने का कार्य इन्होंने किया। तो चलिए उन्हीं चीज़ों को देखेंगे, इनके सामान्य चीज़ों को देख लें, उसके बाद इनकी जो भारत विषयक जानकारी है या विवरण है उसको देख लेंगे। तो चलें हम लोग उसको पहले देखते हैं। देखिए इनका पूरा नाम जो था r. p. dutta इनको बुलाया जाता है, तो इन्हीं का पूरा नाम था रजनी पाम दत्त, रजनी पाम दत्त, ये याद रखिएगा, रजनी पाम दत्त इनका पूरा नाम था।
ये अठारह सौ छियानवे ईस्वी में इंग्लैंड के कैम्ब्रिज नामक स्थान पर इनका जन्म हुआ था। ये भारतीय मूल के थे, लेकिन इनके पिता जो है इंग्लैंड में जाके बस गए थे, इसीलिए इनका जन्म भी जो होता है इंग्लैंड में हुआ और वह भी कैम्ब्रिज नामक स्थान पे हुआ। तो दूसरी बातें ये थी इनके जन्म से संबंधित, और पहली बात ये इनका पूरा नाम और ये मार्क्सवादी विचारधारा से प्रभावित थे, ये भी आप ध्यान रखेंगे। इनका जो आरंभिक शिक्षा दीक्षा है, ये आरंभिक शिक्षा दीक्षा प्राप्त करने के पश्चात क्या होता है कि ये देखिए, आप अधिकांशतः लोगों को पढ़िएगा, इतिहासकार को पढ़िएगा, उसमें देखिएगा उनको ये देखिएगा कि वे कुशाग्र बुद्धि के थे, यानी बहुत ही चंचल थे, बहुत तेज थे। तो वैसे इनका भी आरंभिक जीवन वैसा ही था, ये भी तेज छात्र थे। उसके बाद इन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से स्नातक और स्नातकोत्तर की परीक्षा पास की, यानी एमए और बीए वहीं से पास किए। कहाँ से? ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से। उसके पश्चात ये क्या होता है, ये स्नातकोत्तर की परीक्षा पास करने के बाद ये क्या होता है, कम्युनिस्ट पार्टी के सदस्य बन जाते हैं और कम्युनिस्ट पार्टी का जो उनकी जो विचारधाराएं हैं इनके ऊपर पोषित हो जाती है, यानी पढ़ने लगती है। उसके बाद इसमें देखिएगा कार्ल मार्क्स, कार्ल मार्क्स जो है उनके विचार भी इनके ऊपर पड़ते हैं और कार्ल मार्क्स के विचारों से भी ये काफ़ी प्रभावित हो जाते हैं। इन्होंने अपने विचारों को लोगों तक पहुंचाने के लिए लेबर मंसाली नामक एक पत्रिका का प्रकाशन आरंभ किया था। ये भी याद रखिएगा कि लेबर मंसाली किसकी पत्रिका है, तो ये rajni pam dutta की पत्रिका है, जिसमें ये अपने विचारों को लोगों तक पहुंचाने का कार्य करते थे। ये ध्यान आप रखेंगे। इन तमाम चीज़ों के बाद 1946 ईस्वी में ये भारत आए। उनका भारत आने का मुख्य उद्देश्य कैबिनेट उनका भारत आने का मुख्य उद्देश्य कैबिनेट मिशन के कार्रवाइयों को अपनी पत्रिका जो है डेली वर्कर उसमें प्रकाशित करना था। तो 1946 में भारत आने का उनका एक मुख्य उद्देश्य वही था कि कैबिनेट मिशन जो भारत आई थी 1946 में, उसके द्वारा क्या-क्या यहाँ कार्य किए गए और उसके बारे में ये अपनी पत्रिका में लिखने का कार्य किए। इसी भारत यात्रा के दौरान इनका जो है भारत के प्रति एक तरह से आप देखिए इनकी दिलचस्पी जगी और ये भारत को जानने का प्रयास करने लगे। और जब वापस यहाँ से घूम के जाते हैं इंग्लैंड, तो इंग्लैंड में जितने भी भारत संबंधित दस्तावेज थे उनका अध्ययन किया। उनके अध्ययन के पश्चात इन्होंने अपनी पुस्तक लिखी जो india today, जिसको आज का भारत के नाम से जाना जाता है, जो 1956 में, यानी देखिए 1946 में भारत आए और 10 साल बाद 1956 में इन्होंने india today को लिखने का कार्य किया। और इनके ऊपर देखिए कार्ल मार्क्स के विचारों का काफ़ी गहरा प्रभाव पड़ा था। इनके पिता का नाम अगर देखना चाहें तो उपेंद्र कृष्ण दत्त, उपेंद्र कृष्ण दत्त थे, जो कि 1878 में वो इंग्लैंड चले गए और वहाँ पे मेडिकल की पढ़ाई उन्होंने प्रारंभ की थी और उसके बाद वहीं पे वे बस गए थे। तो ये ध्यान रखना है आपको। लेकिन इनका पत्रिका मुख्य जो पुस्तक है india today 1956 की, उसको ज़रूर ध्यान रखिएगा।
चलिए, इनकी मृत्यु जो है 20 दिसंबर 1974 ईस्वी में 78 वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो गई। और उसके बाद इनके कुछ महत्वपूर्ण पुस्तक हैं, उनको देख लीजिए। पहले तो मॉडर्न इंडिया जो है 1926 की है, उसके लेनिन 1933 की है, the political and social revolution जो 1938 में लिखा है इन्होंने, और उसके बाद india today जो कि 1956 का है। rajni pam dutta को मास्को विश्वविद्यालय से डॉक्टर की उपाधि मिली थी। तो ये ध्यान रखिएगा कि rajni pam dutta को मास्को विश्वविद्यालय से डॉक्टर की उपाधि यानी पीएचडी इनको वहीं से मिला था, ये पीएचडी वहीं से किए थे। उसके बाद इनकी पुस्तक जो है उसको ध्यान में रखिएगा, मॉडर्न इंडिया, लेनिन, उसके बाद the political and social revolution और india today, जिसको आज का भारत के नाम से भी जाना जाता है, तो india today जो 1956 का है, ये इसका डेट भी याद रखिएगा। चलिए अब हम लोग देखते हैं rajni pam dutta का भारत से संबंधित विवरण, यानी भारत के बारे में इनका क्या विचार था, यानी भारत से संबंधित इन्होंने क्या-क्या बातें कही है, उन चीज़ों को हम लोग देखने का प्रयास करेंगे। देखिए, rajni pam dutta के द्वारा भारत में अंग्रेजी शासन की स्थापना जो हुई, ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना जो भारत में होती है, आप देखेंगे उसको इन्होंने बताया कि भाई इंग्लैंड के लोगों ने जो भारत में सत्ता अपनी स्थापित की है उसका मुख्य ध्येय या मुख्य उद्देश्य ये है कि भारत का शोषण करना, यानी भारत के संसाधनों का दोहन करना है। चूँकि ये मार्क्सवादी विचारधारा से प्रभावित थे, इसलिए इन्होंने इनका जो लेखन है वो आर्थिक गतिविधियों पर ज़्यादा केंद्रित है, तो इसको भी आप ध्यान रखेंगे। तो इन्होंने यही कहा था कि भाई जो भारत में अंग्रेजी सत्ता है उसका मुख्य उद्देश्य भारत का शोषण करना और भारत की मतलब जो भी आर्थिक स्थिति है उसका दोहन करना है। इसीलिए इन्होंने भारत के आधुनिक भारत के इतिहास पर दो पुस्तकें लिखी, जो मॉडर्न इंडिया और india today के नाम से जानी जाती है। उसके बाद आप देखिएगा, इन्होंने अपनी पुस्तक में यही बताया कि अंग्रेजी सत्ता का के खिलाफ जो है मजदूर, किसान और जनजातियों का जो विद्रोह आरंभ हुआ, उन्होंने बताया कि भारत में अंग्रेजी मतलब ये बताते हैं कि भारत में जो अंग्रेज़ों के विरुद्ध आंदोलन प्रारंभ पहले हुआ वो मजदूर, किसान और जनजातियों के ही द्वारा किया गया था, और इसी ने भारत में अंग्रेजी सत्ता को निकालने का प्रयास किया और अंततः यही सफल भी हुई, जो कि इनके आगे के चीज़ों में हम लोग बताएंगे और बत-, अभी कोशिश करेंगे कि उसमें आप समझिए। उसके बाद देखिए, rajni pam dutta का एक बात और है कि भारत के आर्थिक बदहाली का मुख्य कारण वो अंग्रेज़ों को मानते हैं। उनका मानना है कि भारत की आर्थिक स्थिति जो इतनी खराब है उसके पीछे मुख्य कारण जो है अंग्रेज हैं, अंग्रेज़ों की ही नीतियां हैं जिसके कारण भारत की स्थिति खराब हुई है। उसके बाद वे यह भी मानते हैं कि देखिए, भारत में जब अंग्रेजी सत्ता स्थापित हुआ तो उसके साथ भारत के कुछ बुर्जुआ वर्ग के लोग, यानी जिसको मध्यम वर्गीय बुर्जुआ वर्ग इन्होंने बताया है, मध्यम वर्गीय बुर्जुआ वर्ग जिसको आप जमींदार वर्ग के रूप में आप जान सकते हैं, तो उस समय के जो जमींदार वर्ग के लोग थे वे भी अंग्रेज़ों का साथ दे रहे थे भारतीयों का शोषण करने में। चूँकि उनको उनसे लाभ मिल रहा था। अंग्रेज उनसे टैक्स वसूलवाते थे और उससे वो ग्रहण करते थे, तो इससे उनका जो ज़मींदारी व्यवस्था था वो बना हुआ था। इसलिए ये बुर्जुआ वर्ग के लोग जो हैं उनका समर्थन कर रहे थे अंग्रेज़ों का पहले। लेकिन बाद में जब आप देखिएगा झांसी में हो या फिर बाबू वीर कुंवर सिंह का हो या तमाम जो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का एक कारण जो बनता है कि कुछ ज़मींदारी रियासतों का ज़मींदारी उसका छीन लिया जाता है, अंग्रेज़ उससे छीन लेते हैं। तो ये बताते हैं कि भाई जब उनका अंग्रेजी रियासत के द्वारा उनका जो ये बुर्जुआ वर्गों का जो आधिपत्य था या अधिकार था उसको जब छीन लिया गया अंग्रेज़ों के द्वारा, तब इन्होंने मजदूरों, किसानों का सहारा लेकर, गरीब लोगों का सहारा लेकर अंग्रेज़ों के विरुद्ध लड़ाई लड़ना प्रारंभ किया। और इनका मुख्य ध्येय या मुख्य उद्देश्य एक ही था कि अंग्रेज़ों से अपने अधिकार की मांग करना। यानी इन्होंने मजदूरों या गरीबों या किसानों का समर्थन तो लिया, लेकिन उनके बारे में कुछ ज़्यादा सोचा नहीं। ये इनका विचार है। किनका? rajni pam dutta का। ये रजनी पाम बोल pam dutta बोलते हैं कि भाई अंग्रेज़ों के विरुद्ध जो भी ज़मींदारों ने लड़ाई लड़ी वो अपने स्वार्थ के लिए लड़ी, ना कि किसी और भाव से। दूसरी बात, ये गांधी संबंधित विचार भी देते हैं। ये बोलते हैं गांधी और कांग्रेस जो है वो बुर्जुआ वर्ग और संपन्न जो वर्ग हैं उनके समर्थक हैं। ये पूंजीपति वर्गों का ये समर्थक वर्ग है, ये कांग्रेस और गांधी। इनके बारे में ये बोलते हैं कि भाई गांधी जो है वो पूंजीपतियों का समर्थन करता था, वो ना तो मतलब कोई जनाधार प्राप्त प्रदान किया मतलब भारतीयों को, यानी उसका मुख्य ध्येय पूंजीपतियों के हितों में लड़ाई लड़ना था और अंग्रेज़ों से भारत को मुक्त कराना था। लेकिन ये बोलते हैं कि भारत की आज़ादी में मुख्य रोल तो किसान और मजदूर का था, गांधी का नहीं था, ना तो कांग्रेस का था, और ना ही व्यापक जनाधार जो भारतीयों को प्राप्त हुआ वह कांग्रेस या गांधी के बाद हुआ। यानी वो जो व्यापक जनाधार भारतीयों को प्राप्त हुआ है वो कांग्रेस और गांधी का देन नहीं है, ये मजदूरों, किसानों और जो भारत के गरीब तबके के लोग हैं उनके कारण हुआ है। उनके जो छोटे छोटी छोटी जनजातियां जैसे संथाल हो, कोल विद्रोह, ये सब तमाम जो विद्रोह हुए उनके कारण भारतीयों को जनाधार प्राप्त हुआ, राष्ट्रवाद की भावना का उदय हुआ और अंग्रेजी सत्ता को उखाड़ने का ये प्रण भारतीयों ने लिया उसी के कारण, ना कि गांधी के आगमन से भारतीयों को ये चीज़ हुआ कि भाई हम अंग्रेज़ों को हटाएंगे। ये आरंभ से ही अंग्रेजी सत्ता की स्थापना के साथ ही ये मानते हैं कि ये जो तबके के लोग थे, मजदूर किसान लोग थे, ये अंग्रेज़ों का विरोध कर रहे थे। ये बात इनका मानना है rajni pam dutta का। लेकिन गांधी का घोर आलोचक होने के बावजूद इन्होंने एक बात भले ही गांधी के लिए कही है कि गांधी जो है भले ही पूंजीपतियों का समर्थक था या बहु मतलब ज़मींदारों का समर्थक था, लेकिन तब भी गांधी से बड़ा जननेता कोई नहीं था। ये बात इनके बारे में गांधी के बारे में rajni pam dutta का विचार है। तो एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, rajni pam dutta का विचार जो है गांधी के प्रति बहुत अच्छा नहीं था। वो गांधी को इस तरीके से देखना चाहते थे, यानी वो वर्ग संघर्ष पे बात करते थे। देखिए, आप जानते हैं मार्क्सवादी इतिहास लेखन का एक रूप ही होता है। आप जब नहीं जानते हैं तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, मार्क्सवादी इतिहास लेखन को समझिए, तभी आप इसे समझ पाइएगा, लिंक कर पाइएगा कि उनका मुख्य ध्येय होता है कि आर्थिक आधार पे भारत का अध्ययन करना या विवरण देना, यानी आर्थिक स्थिति को ही वो सर्वोपरि मानते हैं। तो यही चीज़ ये बताना चाहते हैं, ये वर्ग संघर्ष को ही सर्व सर्वोपरि मानते हैं। ये ये नहीं समझते हैं कि सहभागिता के साथ भी गांधी लड़ के भारत को आज़ादी दिलाना चाहता था या आज़ादी दिलाए, तो ये चीज़ ये नहीं समझ रहे थे। ये समझ रहे थे जो लड़ रहा है वही भारत की आज़ादी के लिए मुख्य भागीदार है। और इनका एक आलोचना गांधी के बारे में यह भी होता है, असहयोग आंदोलन जब चौरी चौरा कांड के बाद गांधी ने वापस ले लिया तो ये कहते हैं, rajni pam dutta का यहाँ पे स्टेटमेंट है, आप ध्यान रखिएगा कि ये बोलते हैं कि गांधी के द्वारा जो चोरा चोरी कांड के बाद जो असहयोग आंदोलन को वापस लेना था, इसका मुख्य उद्देश्य ये था कि बुर्जुआ वर्ग और पूंजीपतियों का हित साध्य नहीं हो रहा था, यानी हित पूरे नहीं हो रहे थे, उनके हित इससे टकरा रहे थे, इसीलिए गांधी ने उनके हितों को ध्यान में रखते हुए इस आंदोलन को वापस लिया था, ना कि आज़ादी को ध्यान में रखते हुए। ये इनका कहना है। उसके बाद इनके बारे में, भारत के बारे में इनका एक और विचार यह भी है कि भारत की जो स्वतंत्रता मिली उसमें मजदूर और किसानों का महत्वपूर्ण योगदान था। उनका यह भी मानना है कि भारत का जो 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन हुआ था, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का जो आप जब पढ़िएगा भारतीय इतिहास तो उसमें भारत छोड़ो आंदोलन जो 1942 में होता है उसको ये बोलते हैं भारतीय स्वतंत्रता संग्राम का एक महत्वपूर्ण आंदोलन था। इसी ने भारत को आज़ादी दिलाई और इसके बाद ये स्पष्ट हो गया कि अंग्रेज़ अधिक दिनों तक भारत में शासन नहीं कर सकते और अंग्रेज़ों को ही लगने लगा कि हम अधिक दिनों तक भारत में शासन नहीं कर सकते। इसीलिए इन्होंने कैबिनेट मिशन 1946 में गठित किया और भारत को बाद में आज़ादी मिली। और उसके बाद ये वो यह भी बात बोलते हैं कि भारत में जो सांप्रदायिकता का विकास हुआ, जो आप देखिएगा सांप्रदायिकता भारत में उभर के आई, जिसके कारण भारत का विभाजन हुआ, इसमें एक कम्युनिटी का दोष नहीं था, यानी एक किसी समुदाय का दोष नहीं होकर हिंदू और मुस्लिम दोनों ही समुदाय का इसमें बराबर हिस्सेदारी था, उनका बराबर दोष था, जिसके कारण भारत में सांप्रदायिकता की विचारधारा उभर के आई और भारत का विभाजन भी हो गया भारत की आज़ादी के बाद। तो ये बातें इनकी थी, किनकी? तो rajni pam dutta की। देखिए, rajni pam dutta की इन तमाम बातों के बाद भी आप ध्यान अगर से ध्यान से देखें तो इनकी सारी बातें आलोचना में आप ये कह सकते हैं कि इनके द्वारा जो भी बातें कही गई वो सत्य से कहीं कहीं कुछ ना कुछ परे भी लगती है। यानी ये जो बोलते हैं कि गांधी का योगदान था ही नहीं, ये कहीं ना कहीं इस बात का भी द्योतक है कि ये गांधी के बारे में उतने अच्छे से नहीं समझ पाए, उनके विचार को नहीं समझ पाए।
ये केवल और केवल वर्ग संघर्ष की ही बातें की है और वर्ग संघर्ष पे ही आधारित इन्होंने भारतीय इतिहास को लिखा। दूसरी बातें इनकी आलोचना में ये भी कही जाती है, इन्होंने जो भी दस्तावेज पढ़े, जो भी इन्होंने सोर्स को, एविडेंस को यूज किया अपने इतिहास लेखन में, वो ब्रिटिश संग्रहालय में था। यानी ब्रिटिश संग्रहालय में जो सोर्स रखे हुए थे भारत से संबंधित, उसी के आधार पर इन्होंने पढ़ा। यानी इन्होंने कोई ऐसा सोर्स नहीं पढ़ा जो भारतीय हो, भारतीयों के द्वारा लिखा गया हो। इन्होंने केवल और केवल अंग्रेज़ों के द्वारा लिखे गए सोर्स को ही आधार बनाकर इतिहास को लिखा, जिससे ये भी खामियां ये नज़र आती है कि भाई इन्होंने अंग्रेज़ जब भी भारतीय इतिहास को लिखेंगे वो अपने हितों को ध्यान में रखकर लिखे थे और उन्हीं चीज़ों को निकाल कर इन्होंने लिखने का कार्य किया। ये जो कि सराहनीय कार्य था, इनमें कोई कमी की बात नहीं है, लेकिन फिर भी इसमें कुछ ना कुछ कमियां ज़रूर थी जो कि अंग्रेज़ों के हितों को इंगित कर रही थी और भारतीयों को कहीं ना कहीं नीचा दिखाने का कार्य कर रही थी, जिसको इन्होंने आधार बना लिया अपने इतिहास लेखन में। तो ये तमाम इनकी आलोचनाएं भी होती है कि इनके इतिहास लेखन में और इनकी जो विचारधारा है उसके कारण। तो सामान्यतः आप ये समझिएगा इनके इतिहास में कि गांधी की आलोचना ये कैसे करते हैं, और फिर आर्थिक आधार पर आर्थिक विपन्नता यानी गरीबी का कारण या हमारी आर्थिक कमजोरी का कारण भी ये अंग्रेज़ों को ही, अंग्रेजी सत्ता को ही मानते हैं। तो क्यों मानते हैं, तो ये तमाम चीज़ें इसमें समझने की है। इसको समझने का हमने प्रयास किया इस वीडियो के माध्यम से। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए चैनल को, लाइक कीजिए वीडियो को और शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।